मुझे लगता है कि आप में से हर लोग ये बात तो सुन ही चुके होंगे कि हमारे शरीर में हमारा सबसे कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गन है हमारा ब्रेन, यानी हमारा नर्वस सिस्टम। पर क्या आपको ये पता है कि हमारे शरीर में नर्वस सिस्टम के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम कौन सा होता है? मुझे लगता है आप में से बहुत कम लोग ये बात जानते होंगे। इसीलिए मैं आपको ये बता दूं कि दूसरा सिस्टम जो हमारे बॉडी में सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है वो है हमारा immune system. और जब से वर्ल्ड में अपने संज्ञान में ये कोरोना वायरस का पेंडेमिक आया है, तब से तो हम सभी लोग immune system के बारे में बहुत ज़्यादा सजग हो गए हैं। इसीलिए मुझे लगता है कि आपको immune system के बारे में बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए बिना व्यर्थ की बात किए हुए सीधे पॉइंट पर आते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने दिमाग में हमेशा एक टर्म याद रखना है, वो टर्म है एंटीजन। जितने भी बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट जो भी हमारे शरीर में एंटर हो सकते हैं और हमारे शरीर में डिजीज़ पैदा कर सकते हैं, जिससे फाइट करने के लिए शरीर को एंटीबॉडी बनानी पड़ती है, उसे हमेशा एंटीजन कह के बुलाया जाता है। ये एंटीजन भी हमारे शरीर में दो प्रकार से काम कर सकते हैं। एक वो जो हमारे शरीर में हमारे इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर कर दे, ताकि हमारा शरीर इससे लड़ने के लिए तरह तरह के सेल को एक्टिवेट कर दे, इसे कहते हैं इम्यूनोजेन। और वही जब कोई ऐसा एंटीजन हमारे शरीर में प्रवेश करता है जो कि बहुत ज़्यादा छोटा होता है, जो हमारे शरीर में immunity को ट्रिगर नहीं कर पाता है, उसे हैप्टेन कहते हैं। आपको बता दें कि हमारे शरीर में केवल और केवल 14 kDa से लेकर 600 kDa के साइज तक वाले एंटीजन ही हमारे शरीर में इम्यून रिस्पॉन्स पैदा कर सकते हैं। इससे छोटा अगर कोई भी एंटीजन हमारे शरीर में आया तो वो हैप्टेन कहा जाएगा। वो हमारे शरीर में immunity को एक्टिवेट नहीं कर सकता जब तक कि वो किसी प्रोटीन से बाइंड ना हो जाए, किसी कैरियर प्रोटीन से। अब देखिए, जब हम पैदा हुए थे ठीक उसी समय से ही हमारे शरीर में एक immune system बहुत पहले से ही काम कर रहा होता है किसी भी प्रकार के पैथोजन से लड़ने के लिए। ये जो हमारे शरीर में जन्म से ही immune system एक्टिव रहता है, इसे कहते हैं innate immunesystem. इसमें क्या होता है कि जैसे ही हमारे शरीर में कोई भी पैथोजन आता है तो सबसे पहले इसी innate immunesystem के ही सेल्स जैसे मैक्रोफेज, इन बैक्टीरिया जैसे पैथोजन जिनको एंटीजन भी कहते हैं, उन्हें फैगोसाइट करने का काम ये मैक्रोफेज ही करते हैं, मतलब उन्हें खाना शुरू कर देते हैं। होता यह है कि जब भी कोई पैथोजन हमारे शरीर में एंट्री करता है और सेल्स को डैमेज करने लगता है तो ये डैमेज्ड सेल दरअसल एक प्रकार के सिग्नल को हमारे ब्लड में रिलीज करने लगते हैं। इन सिग्नल्स को हमारे मैक्रोफेज रीड कर लेते हैं और रीड करने के बाद उस इन्फेक्टेड जगह पर जाकर बैक्टीरिया को खाना शुरू कर देते हैं, यानी इन्हें फैगोसाइट करना शुरू कर देते हैं। ये मैक्रोफेज लगभग 100 बैक्टीरिया को मार सकता है, मतलब एक मैक्रोफेज 100 बैक्टीरिया को किल कर सकता है। लेकिन जब बैक्टीरिया संख्या में बहुत ज़्यादा होते हैं तो हमारे शरीर में ब्लड वेसल्स में से ही immune system के ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल्स न्यूट्रोफिल्स, जिसे आप कह सकते हो कि हमारे immune system का ये पेट्रोलिंग पुलिस की तरह होता है, वो भी अब इस बैक्टीरिया को मारने के लिए बैटल फील्ड में उतर जाता है, जो बैक्टीरिया को खाकर एकदम सुसाइड बॉम्ब की तरह ब्लास्ट हो जाता है और कई तरीके के हानिकारक केमिकल को रिलीज करता है। देखिए न्यूट्रोफिल्स को कैसे पता चलता है कि इस स्पेसिफिक जगह पर इन्फेक्शन हो गया है। होता यह है कि मैक्रोफेज इन बैक्टीरिया को फैगोसाइट तो कर ही रहा होता है, तभी साथ ही साथ वो साइटोकाइंस, जो कि एक प्रकार का प्रोटीन होता है, उन्हें भी ब्लड में रिलीज कर रहा होता है, जो कि न्यूट्रोफिल डिटेक्ट कर पाता है। साथ ही साथ डेंड्रिटिक सेल, जो कि immune system का ही एक सेल है, वो भी इसे डिटेक्ट करके इस क्षेत्र पर आकर अपना काम करना शुरू कर देता है। आपको बता दें कि ये जो मैक्रोफेज सेल है ये आकार में बहुत बड़ा होता है, न्यूट्रोफिल भी आकार में बहुत बड़ा होता है हमारे शरीर के जो नॉर्मल सेल्स होते हैं उनके मुकाबले, क्योंकि इन्हें जो बाहरी पैथोजन है हमारे शरीर में आने वाले, इन्हें किल करना होता है। इसीलिए ये सेल्स हमारे जो नॉर्मल सेल्स है उन्हें डैमेज भी कर सकते हैं और इससे हमारे शरीर को रक्षा करने के लिए भी हमारे शरीर में एक प्रतिरोध प्रणाली है, उसे भी हम आगे वीडियोस में जानेंगे। देखिए अगर बैक्टीरिया की संख्या इतनी ज़्यादा हो जाती है कि ये न्यूट्रोफिल्स और मैक्रोफेज से भी हैंडल नहीं हो पाता है, तो हमारे शरीर में ही हमारे immune system का ही एक दूसरा स्वरूप तुरंत ही एक्टिव होकर इन बैक्टीरिया से लड़ना शुरू कर देता है, जिसे कहते हैं कॉम्प्लीमेंट सिस्टम। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे अरबों की संख्या में छोटे छोटे प्रोटीन बैक्टीरिया के सरफेस पर अटैच हो जाते हैं और बैक्टीरिया के बाहरी लेयर यानी उसके सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं, जिससे बैक्टीरिया के अंदर जो भी मटेरियल भरा था, जो भी साइटोप्लाज्म था, वो सब बाहर की ओर बहने लगता है और बैक्टीरिया मर जाता है। इस कॉम्प्लीमेंट सिस्टम में लगभग 30 प्रोटीन की हिस्सेदारी होती है, जो कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है। आगे हम इसके बारे में भी डिटेल में जानेंगे। लेकिन देखिए अगर ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम भी इन बैक्टीरियाज या इन पैथोजेंस के स्पेसिफिक एपिटोप यानी जो इनके सरफेस पर कुछ प्रोटीन होते हैं बाइंड करने के लिए उन्हें डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं, तो हमारे शरीर में हमारे immune system की आर्मी एक्टिवेट हो जाती है और इसे एक्टिवेट करने का काम करता है हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल, डेंड्रिटिक सेल। देखिए ये डेंड्रिटिक सेल क्या करता है, जो भी बैक्टीरिया या वायरस हमारे शरीर में घुस गया होता है, जिसको हमारे नॉर्मल सेल्स नहीं मार पा रहे होते हैं, उनके ऊपर जो एपिटोप होता है, एक खास प्रकार का प्रोटीन जिससे बाइंड होकर सेल्स उन्हें फैगोसाइट करते हैं, उन स्पेसिफिक प्रोटीन को जिसे एंटीजन भी कहते हैं, उन्हें अपने अंदर कैरियर करके डेंड्रिटिक सेल जाते हैं सीधे लिम्फेटिक सिस्टम के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट लिम्फ नोड के अंदर, जहां पर इन बैक्टीरिया के स्पेसिफिक एंटीजन को रीड करने का काम हमारे immune system की मिलिट्री के सबसे इंपॉर्टेंट फौजी सेल हेल्पर टी सेल करता है। ये हेल्पर टी सेल क्या करता है, ये जाकर हमारे लिम्फ नोड में ही मौजूद जो फॉलिकल है जहां पर इनएक्टिव बी सेल होती है, उन्हें जाकर एक्टिवेट कर देता है उन स्पेसिफिक टाइप के बैक्टीरिया से लड़ने के लिए जिससे नॉर्मल सेल लड़ नहीं पाते हैं। और फिर यही बी सेल एक्टिवेट होने के बाद दो भागों में डिफ्रेंशिएट हो जाती है। एक जो इसी बैक्टीरिया से लड़ने के लिए प्लाज्मा सेल में डिफ्रेंशिएट होकर ब्लड स्ट्रीम में एंटीबॉडीज को रिलीज कर देता है, जिससे उस स्पेसिफिक बैक्टीरिया के एपिटोप से बाइंड होकर ये एंटीबॉडी इन वायरसेस या बैक्टीरिया को सेल में एंटर करने से ही रोक देते हैं और फिर मैक्रोफेज इन पैथोजन को फैगोसाइट करके इन्हें खत्म कर देते हैं। और जो दूसरा बी सेल है वो मेमोरी बी सेल में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे दोबारा कभी भी ये स्पेसिफिक पैथोजन हमारे शरीर में जब आए तो इनसे लड़ने के लिए ये बी सेल तुरंत ही एंटीबॉडीज रिलीज करके हमारे शरीर को अटैक से बचा सके। अब देखिए, ये जो immunity का पार्ट है जिसमें बी सेल और टी सेल का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है शरीर में पैथोजन से लड़ने के लिए, ये हमारे immune system का सबसे एडवांस स्टेज है। इसे हमारे immune system का adaptive immunesystem कहते हैं। ये जन्म से ही हमारे शरीर में एक्टिव नहीं होता है, बल्कि एक स्पेसिफिक टाइप के पैथोजन से लड़ने के लिए ही इसमें शरीर खुद को ट्रेन करता है स्पेसिफिक टाइप के सेल को बनाने के लिए। देखिए, इस वीडियो में मैं आपको immune system का एक ओवरव्यू दे दिया हूं। आगे हम इस immune system को और भी बहुत ज़्यादा डिटेल में जानेंगे, innate immunesystem को, adaptive immunesystem को और कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को, इन सब चीज़ों के बारे में, और कोई भी हमारी जो सेल है बॉडी में वो इन पैथोजन से डैमेज कैसे हो जाती है, ये सब चीज़ें हम एक्सप्लेन करेंगे आने वाले वीडियो में। आप इस वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा।